जय हिंद दोस्तों, Anil sir ITI YouTube channel आपसे का बहुत बहुत साथ हो दोस्तों। नॉर्मली क्या होता है, पॉलिटेक्निक या Diploma करने जाते हैं तो मैट्रिक के बाद तो तीन सालों का Diploma होता है। अगर आप ITI कर लिए हैं या ट्वेल्थ पास आउट हो गए हैं तो आप Diploma या पॉलिटेक्निक करना चाहते हैं तो आपको तीन दो सालों का पॉलिटेक्निक होगा, जिसको हम lateral entry बोलते हैं। lateral entry के तहत आपका दो सालों का यहाँ पर Diploma होने वाला दोस्तों, जिसका बिहार का फॉर्म निकल चुका है और भी कई सारे राज्यों का निकल चुका है और भी आने वाला भी है। तो जिस भी राज्य के नीचे कमेंट करके बताइएगा, उसका हम ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक दे देंगे, वहाँ से आप जाके चेकआउट कर लीजिएगा, ठीक है। और आपको बताना चाहेंगे ये बिहार निकला, बिहार संयुक्त प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा। ये जैसे कि अगर आप lateral entry में एडमिशन लेना चाहते हैं गवर्नमेंट या प्राइवेट Diploma में बिहार में, तो आपको एंट्रेंस एग्ज़ाम देना होगा। और यहाँ पर एंट्रेंस एग्ज़ाम के लिए पूरा all India candidate form apply कर सकते हैं, ठीक है। कंडीशन है जिसके बारे में देख लेंगे। और आप बिहार के हैं तो इस फॉर्म को तो अप्लाई कर ही सकते हैं, ऑल इंडिया के कैंडिडेट भी हैं तो आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, चैनल पर नया है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जो भी अपडेट आएगी आप तक पहुंचाते रहेंगे दोस्तों। अभी देखिए कई सारे नोटिफिकेशन आए हुए हैं जिसको आप चेकआउट कर लीजिए। रेलवे अप्रेंटिसशिप है, HAL लखनऊ का अप्रेंटिसशिप है, अग्निपथ योजना है, एल पी टेक्नीशियन है, कई सारे नोटिफिकेशन हैं जो आपके लिए महत्वपूर्ण साबित हुई, तो एक बार चेकआउट जरूर कर लीजिएगा। फिलहाल अभी हम बात करने वाले bihar polytechnic lateral entry के एडमिशन के लिए, ठीक है। तो यहाँ पे अगर आप जाना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन आपको लिंक मिल जाएगा, वहाँ से अप्लाई कर सकते हैं। और इसके बारे में आपको बता दें, नोटिफिकेशन भी डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, तो वहाँ से आके नोटिफिकेशन भी डाउनलोड कर लीजिए। देखिए अगर आप ITI या ट्वेल्थ पास आउट करने के बाद Diploma करना चाहते हैं दो सालों का, तो आप अप्लाई कर सकते हैं इसका। और इसके लिए देखिए बिहार राज्य के हैं तो बढ़िया है, बिहार के नहीं भी हैं, बिहार के आउटसाइड के हैं, वो भी इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। हो सके तो आप अपने राज्य में ही फॉर्म अप्लाई करें तो बेहतर होता है, ठीक है। यहाँ पे टोटल सीटों की पहले बात कर लें कितनी सीटें हैं, तो देखिए यहाँ पे टोटल गवर्नमेंट कॉलेज में जो सीटें हैं वो ग्यारह सौ अट्ठाईस सीटें हैं गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक कॉलेज में। प्राइवेट कॉलेज में दो सौ अड़सठ सीटें हैं दोस्तों। आपको देखिए फॉर्म भरने का लास्ट डेट चौबीस जून को है, तो चौबीस जून के पहले आपको फॉर्म भर देना है, ठीक है। यहाँ पे देखिएगा एंट्रेंस एग्जाम के लिए सॉरी बाईस सौ फीस जमा करना पड़ेगा। यहाँ पे बाईस सौ फीस भी आपको देना है सभी को, जनरल है, ओबीसी, एससी, एसटी है, जो भी हैं। एग्जाम देने के पहले अभी जो फॉर्म भरेंगे उस समय आपको बाईस सौ का पेमेंट करना पड़ेगा दोस्तों। अगर आप बिहार राज्य के मूल अस्थायी निवासी हैं तो आपको देखिए एससी, एसटी, ओबीसी और जो रिजर्व और भी रिजर्व कैटेगरी है जो महिलाएं हैं या ईडब्ल्यूएस कैटेगरी है तो उनको रिजर्वेशन मिलेगा दोस्तों। लेकिन अगर आप बिहार राज्य के अस्थायी निवासी नहीं हैं तो आपको इस तरह कोई भी रिजर्वेशन नहीं मिलेगा, आपको जनरल कैटेगरी के तहत आपको फॉर्म भरना होगा दोस्तों। आगे आपको बात करें, यहाँ पर आपको एडमिशन के लिए सबसे पहले एंट्रेंस एग्ज़ाम देना होगा। एंट्रेंस एग्ज़ाम में अच्छा रैंक लाते हैं तभी आपका एडमिशन होगा दोस्तों। Diploma में देखिए दो घंटे की परीक्षा होगी, दो घंटा पंद्रह मिनट, जिसमें ऑब्जेक्टिव प्रश्न पूछे जाएंगे और प्रश्न पत्र एक ही होगा, क्वेश्चन पर एक ही होगा, जिसमें तीन भागों में परीक्षा होगी, जिसमें फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथ से प्रश्न पूछे जाएंगे। फिजिक्स में पचास क्वेश्चन होंगे, केमिस्ट्री में पचास और पचास मैथ में होंगे, टोटल में आके डेढ़ सौ क्वेश्चन होंगे और एक क्वेश्चन चार नंबर का होगा, तो टोटल छः सौ नंबर की आपकी परीक्षा होगी दोस्तों। अगर एक क्वेश्चन गलत होता है और गलत करते हैं तो आपके एक नंबर काट लिए जाएंगे, ठीक है। ये परीक्षा दो घंटे पंद्रह मिनट की होगी। अब एग्जाम का पैटर्न क्या होगा, तो फिजिक्स, केमिस्ट्री का और मैथ के जो है ट्वेल्थ के जो पैटर्न है उसी पर आधारित रहेगा। तो अगर आप क्वालिफाई करना चाहते हैं तो ट्वेल्थ का फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथ पढ़ना शुरू कर दीजिए और अच्छा नंबर ला सकते हैं और अच्छा रैंक लाएंगे और, और आपको सरकारी पॉलिटेक्निक कॉलेज में एडमिशन होगा और फीस बहुत ही कम लगेगा दोस्तों। फीस फॉर्म भरने का फीस आपको बाईस सौ लगेगा, लेकिन लेकिन वहाँ पे जब आप एडमिशन लीजिएगा तो आपको वहाँ पे ज़्यादा फीस नहीं लगेगा। आपको देखिए एग्ज़ाम का डेट भी अनाउंस कर दिया गया है, दस जुलाई को आपको एग्ज़ाम भी है, रिटन एग्ज़ाम, और यहाँ पे एक और एक जुलाई को आपका एडमिट कार्ड भी डाउनलोड हो जाएगा। तो एक जुलाई के बाद अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर लीजिएगा। और देखिए फ़ोटो अपलोड करते समय आपका नाम और डेट होना चाहिए, फ़ोटो खिंचवाने का डेट आपको लिख देना है, ठीक है। और देखिए देखिए एग्ज़ाम सेंटर है जिला वाइज टोटल पूरे बिहार में अड़तीस जिलों में आपका एग्ज़ाम होगा, जिसमें उनचालीसवां में आपको झारखंड में भी होगा और भी कई स्थानों पर आपका एग्ज़ाम होने वाला है दोस्तों, ठीक है। एक बात का ध्यान रखिएगा, जो भी ITI के कैंडिडेट होंगे वो दो सालों का ITI होना चाहिए, ठीक है, तो वही अप्लाई कर सकते हैं। एक साल वाला ट्रेड यहाँ पे अप्लाई नहीं कर कर पाएंगे, ठीक है। और देखिए और आगे चलते हैं, यहाँ पे देखिए यहाँ पे फॉर्म भरने का लिंक हम डिस्क्रिप्शन दे दें, वहाँ से आके आप फॉर्म अप्लाई कर दीजिएगा, ठीक है। और यहाँ पे अपना देख सकते हैं कितनी सीटें हैं टोटल, किस कॉलेज में और किस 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 डिपार्टमेंट में, या एग्रीकल्चर इंजीनियरिंग या देखिए अलग अलग ट्रेड में अलग अलग सीटें हैं दोस्तों। तो एक बार चेकआउट कर लीजिए कौन सी ट्रेड में कितनी सीटें हैं, ठीक है। उसके अनुसार आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे प्राइवेट का है, ऊपर गवर्नमेंट का था। और ये आपका एग्जाम एग्जाम का सिलेबस है, आपको यही एग्जाम में पूछे जाएंगे इसी सिलेबस से। इसको चेकआउट कर लीजिएगा एक बार, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा, उसी में सभी दिए रहेंगे, उन्हें चेकआउट कर लीजिए, ठीक है। उम्मीद करते हैं आज की वीडियो हेल्पफुल हुई है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिए होंगे, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। रेलवे अप्रेंटिसशिप या अदर वैकेंसी के बारे में जानकारी चाहिए तो चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए। और देखिए तो अभी तीन ऐसे अप्रेंटिसशिप फॉर्म भरा रहे हैं, रेलवे के भी, नेवी का आया हुआ है, BHEL Haridwar का आया हुआ है, कई सारे वैकेंसी अपडेट्स आए हुए हैं। चैनल पर विजिट करके चेकआउट कर लीजिए, जिसके लिए आप एलिजिबल हैं उसका फॉर्म अप्लाई कर दीजिए। मिलता है अगले वीडियो में अगली जानकारी के साथ। चैनल को सब्सक्राइब कर दोस्तों, शेयर करना मत भूलिएगा।